और नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे देश और दुनिया की तमाम खबरों की तरफ और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त बड़ी और अहम खबर से, जहाँ पर एयरफोर्स के दो ग्लोब मास्टर विमान भारत आए हैं। और वहीं आपको बता दें कि बुखारेस्ट हंगरी से हिडन एयरबेस पहुँचे हैं ये विमान और ये केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट ने उनका स्वागत भी किया और विमान में करीब 210 भारतीय छात्र वतन वापस लौटे हैं। वहीं आपको बता दें कि यूक्रेन और रूस में लगातार जंग जारी है और वहीं आपको बता दें कि नौवां दिन है जंग का, जिस बीच अब विमान से 210 भारतीय छात्र वपन वतन वापस लौट चुके हैं और एयरफोर्स के दो ग्लोब मास्टर विमान भारत आए, जिसमें करीब 210 भारतीय छात्र वतन वापस लौटे और बुखारेस्ट हंगरी से हिडन एयरबेस ये पहुँचे हैं ये विमान, जिसके बाद 210 भारतीय छात्रों की वापसी हुई है और केंद्रीय राज्य मंत्री अजय भट्ट ने उनका स्वागत भी किया है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहाँ पर विमान से 210 भारतीय छात्रों की वतन वापसी हुई है। लगातार ऑपरेशन गंगा के तहत भारतीय छात्र वापस आ रहे हैं। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर रूस और यूक्रेन के बीच आज भी युद्ध का नौवां दिन है और ये लड़ाई अब दिन पर दिन तेज होती जा रही है। और अभी कुछ भारतीय छात्र यूक्रेन की राजधानी कीव और सबसे बड़े शहर खार्किव में फंसे हुए हैं और रूसी सेना पिछले 24 घंटे में खार्किव, चेर्निहिव, बोरोदयांका, मारियोपोल में भारी बमबारी की है और इन हमलों में सिर्फ 24 घंटे के अंदर करीब 22 लोगों की मौत हो चुकी। और इस बीच भारत सरकार ने बताया है कि कीव में एक भारतीय छात्र को भी गोली लग गई है, जिसके बाद उसे वापस कीव भेज दिया गया। और यूक्रेन के पड़ोसी देश पोलैंड में मौजूद केंद्रीय राज्य मंत्री जनरल वी के सिंह ने कहा है कि आज खबर मिली है कि कीव से आ रहे एक छात्र को गोली लग गई है और उसे बीच रास्ते से ही वापस कीव ले जाया गया और हम कम से कम नुकसान में ज्यादा से ज्यादा बच्चों को निकालने की कोशिश करें। और वहीं वी के सिंह ने आगे बताया कि अभी 1600 से 1700 बच्चों को भारत भेजना है और पिछले दिन तीनों दिनों में सात फ्लाइट में लगभग 1400 बच्चे गए हैं और कुछ बच्चे अपने जरिए से वोरसा पहुँचे थे और उन्होंने अपने रिश्तेदारों के साथ रुकने का फैसला किया और वो पोलैंड में सुरक्षित है। और उन्होंने आगे कहा कि हम कुल पाँच फ्लाइट निकालेंगे जिसमें हम 800 से 900 बच्चों को भारत भेजेंगे और हमने बच्चों के रुकने के लिए यहाँ अस्थायी व्यवस्था भी बनाई है।
रूस और यूक्रेन के बीच जारी जंग का आज नौवां दिन और अब हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं और ताकतवर रूस लगातार यूक्रेन को तहस नहस करने में लगा है और दोनों तरफ से भारी जानमाल का नुकसान भी हुआ है। और इस बीच खबर है कि यूक्रेन में प्रांत के एनआर होदर शहर में रूस ने बड़ा हमला कर दिया और यूक्रेनी अधिकारी का दावा है कि इस अटैक के बाद जेपोरिजिया स्थित यूरोप के सबसे बड़े परमाणु ऊर्जा केंद्र से धुएं के गुब्बार उड़ते दिखाई दे रहे हैं। और वहीं न्यूज एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने यूक्रेन के सरकारी अधिकारी के हवाले से ये बड़ी खबर दी है कि यूरोप के सबसे बड़े परमाणु ऊर्जा केंद्र से धुआं उठता दिखाई रहा। और वहीं यूक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्रो कुलेबा ने आग लगने के बाद रूसी सैनिकों से यूरोप के सबसे बड़े परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर हमला बंद करने का आह्वान भी किया। और कुलेबा ने ट्वीट किया कि अगर ये उड़ा तो ये चेरनोबिल से 10 गुना बड़ा ब्लास्ट होगा और रूसियों को तुरंत आग बंद कर देनी चाहिए। रूसी सेना ने यूक्रेन में यूरोप के सबसे बड़े जापोरिजिया न्यूक्लियर प्लांट को आसपास के क्षेत्र को अपने कब्जे में ले लिया और रूसी सेना यहां हर तरफ से गोलीबारी भी कर रही है। और इस घटना के बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने रूस को परमाणु आतंकवाद करार दिया है। और वहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने मॉस्को पर परमाणु आतंक का सहारा लेने और चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना को दोहराने की इच्छा रखने का आरोप भी लगाया। और वहीं जेलेंस्की ने एक वीडियो संदेश में कहा कि रूस के अलावा किसी भी देश ने कभी भी न्यूक्लियर पावर प्लांट पर गोलीबारी नहीं की है और यह मानव जाति के इतिहास में पहली बार है और आतंकवादी देश ने अब परमाणु आतंक का सहारा लेना शुरू कर दिया। और यूक्रेन में परमाणु संयंत्र में गोलीबारी के बाद ब्रिटेन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक भी बुलाई है और इसको लेकर अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने गंभीर खतरे की भी चेतावनी दी। और साथ ही आईएईए ने कहा कि हम स्थिति के बारे में यूक्रेनी अधिकारियों के संपर्क में और परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर गोलीबारी की खबरों से भी अवगत हैं। और वहीं इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर वाराणसी में आज दिग्गज नेताओं का जमावड़ा रहेगा। और वहीं आपको बता दें कि आज बनारस में प्रधानमंत्री मोदी, राहुल गांधी का भी दौरा है। वहीं आपको बता दें कि प्रियंका गांधी और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव का भी वाराणसी में दौरा है। और इसके अलावा आपको बता दें मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, भूपेश बघेल भी इस रैली में शामिल होने वाले। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर जहां पर लगातार यूपी में मतदान जो है वो चुनाव जो है उसका प्रचार प्रसार हो रहा है और वहीं आखिरी चरण का मतदान बाकी है, जिसको लेकर अब राजनीतिक पार्टी अपना पूरा दमखम दिखाने में लगी हुई है। और इसी सिलसिले में वाराणसी में आज दिग्गज नेताओं का जमावड़ा रहने वाला है और वहीं दिग्गज नेता आज प्रचार प्रसार करने वाले हैं। और इस सिलसिले में आज बनारस में पीएम मोदी और राहुल गांधी का दौरा है, वो वहां पर जनसभा को संबोधित भी करेंगे। और इसके अलावा आपको बता दें, प्रियंका गांधी और पूर्व सीएम अखिलेश यादव की भी चुनावी जनसभा है। और इसके अलावा आपको बता दें कि अखिलेश के साथ सीएम ममता बनर्जी भी रैली में हिस्सा लेंगे और वहीं कांग्रेस में भूपेश बघेल भी चुनावी जनसभा में हिस्सा लेंगे। और वहीं विधानसभा चुनाव की मतगणना के दिन गड़बड़ी होने की आशंका जताते हुए भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने लोगों से निगरानी रखने के लिए एक दिन पहले मतगणना केंद्रों पर पहुंचने का आह्वान किया और उन्होंने कहा कि देश को एक बड़े आंदोलन की आवश्यकता है जिससे बदलाव जरूर आएगा। और वहीं बागपत के बड़ौत पहुंचे टिकैत ने कहा कि जिला पंचायत में जो किया गया था उसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मतगणना शुरू होने से एक दिन पहले मतगणना केंद्रों पर पहुंचे और मतगणना स्थलों पर ट्रैक्टर के साथ डेरा डालेंगे। और उन्होंने लोगों से 9 मार्च को अपने कपड़े और बिस्तर के साथ पहुंचने के लिए कहा और वहीं दावा किया कि 10 मार्च को जनता को वहां जाने की अनुमति भी नहीं मिलेगी। और वहीं गौरतलब है कि पिछले साल राज्य में हुए जिला पंचायत चुनाव में विपक्षी दलों ने बड़े पैमाने पर अनियमितताओं पर आरोप लगाया था। और वहीं भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता टिकैत ने कहा कि किसानों की फसलें भी डिजिटल इंडिया कैंपेन से जोड़ दी जाएं तो हमारा गन्ने का भुगतान भी हो जाए और हम जिस बैलेट में हैं इस एक साल से गन्ने का भुगतान नहीं हुआ, लेकिन चुनाव के दौरान भुगतान 10 दिन में या 15 दिन में भी हुआ है। और उन्होंने कहा कि मेरा मतलब ये है कि सरकार जब चाहे भुगतान करवा सकती है और अगर चुनाव हर साल हो तो गन्ने का भुगतान भी हर साल हो सकता है और देश में एक बड़े आंदोलन की जरूरत है और उससे कुछ बदलाव हो सकता है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज से वाराणसी के दो दिवसीय यात्रा पर रहेंगे और वहीं चुनावी कार्यक्रम के तहत आज पीएम काशी आएंगे और विधानसभा चुनाव को लेकर काशी की जनता से अपने पक्ष में वोट मांगेंगे। और वहीं तय कार्यक्रम के मुताबिक पीएम इन दो दिनों से में रोड शो और रैली भी करेंगे। और वहीं आज पीएम मोदी का रोड शो होगा और कल यानी प्रचार के आखिरी दिन रैली होगी, जहां पर पीएम जनता को संबोधित करेंगे। और वहीं आपको बता दें कि कार्यक्रम की शुरुआत सरदार पटेल की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर पर होगी, जिसके बाद मलदहिया से काशी विश्वनाथ धाम तक पीएम मोदी का रोड शो होगा और जिसके बाद पीएम मोदी काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन पूजन करेंगे। और लंबे अरसे बाद पीएम मोदी काशी में रोड शो करने जा रहे हैं, जिसको लेकर बीजेपी के कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह है। तो वहीं रात को काशी में ही आराम करेंगे और कल आखिरी चरण के चुनाव प्रचार के अंतिम दिन पीएम मोदी मिर्जा मुराद के खजूरी में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। और इसके अलावा आपको बता दें कि प्रदेश में सात चरणों में से छह चरण के मतदान हो चुके हैं और वहीं आखिरी चरण बाकी है जो कि सात मार्च को होगा। और वहीं सभी राजनीतिक दल अब आखिरी चरण के लिए अपना दमखम लगने में जुटी हुई है और अब जनता किसे चुनती है ये दस मार्च को ही तय होगा। और वहीं वाराणसी में आज प्रधानमंत्री का दो दिवसीय दौरा रहेगा और चुनावी कार्यक्रम के तहत आज पीएम काशी आएंगे और विधानसभा चुनाव को लेकर काशी की जनता से अपने पक्ष में वोट मांगेंगे। रूस के यूक्रेन पर सैन्य हमले और उसके बाद रूस पर लगाए गए आर्थिक प्रतिबंधों के मद्देनजर कच्चे तेल की कीमतों में आग लग गई है और कच्चे तेल की कीमतें 110 डॉलर प्रति बैरल के पार जा पहुंची। और वहीं रूस पर लगाए गए प्रतिबंधों के चलते ये भी माना जा रहा है कि दुनिया भर में कच्चे तेल की सप्लाई बाधित हो सकती है। और ऐसे में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने ऐलान किया कि यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद वैश्विक स्तर पर तेल की कीमतों को स्थिर रखने के लिए अमेरिकी प्रशासन ने तीस अन्य देशों के साथ मिलकर अमेरिकी रणनीतिक आरक्षित भंडार से करोड़ बैरल तेल देने का फैसला किया। और वहीं बाइडेन के मुताबिक उनका प्रशासन ये सुनिश्चित करने के लिए मजबूत कदम उठा रहा है कि रूस के अर्थव्यवस्था पर लगाए गए अमेरिकी प्रतिबंधों का व्यापक असर हो। और उन्होंने संकल्प लिया कि उनका प्रशासन अमेरिकी कारोबार और उपभोक्ताओं की रक्षा के लिए सभी कदम उठाएगा। और वहीं बाइडेन ने आगे कहा कि मैं सभी अमेरिकियों के प्रति ईमानदार रहूंगा, जैसे कि मैंने हमेशा वादा किया। और रूसी तानाशाह ने दूसरे देश पर हमला किया और इसका भार पूरी दुनिया पर पड़ रहा है। और उन्होंने कहा कि मैं घोषणा करना चाहता हूं कि अमेरिका ने तीस अन्य देशों के साथ मिलकर दुनिया भर के तेल रिजर्व से छह करोड़ बैरल तेल देने का फैसला किया है और अमेरिका इस पहल का नेतृत्व करेगा और हम अपने रणनीतिक पेट्रोलियम आरक्षित भंडार से तीन करोड़ बैरल तेल जारी कर रहे हैं और जरूरत पड़ी तो आगे और कच्चा तेल उपलब्ध कराया जाएगा। यूपी में अब सातवें और आखिरी चरण का रण बाकी है, जो कि सात मार्च को होगा, जिसको लेकर समाजवादी पार्टी कोई भी कसर छोड़ने के मूड में नहीं है। और वहीं आज समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव पूर्वांचल के तीन जिलों में छह जनसभा से लोगों को साधने उतरेंगे। और वहीं आज मऊ, गाजीपुर, चंदौली और वाराणसी में अखिलेश यादव के कार्यक्रम होंगे। और वहीं प्रस्तावित कार्यक्रम के मुताबिक सुबह मऊ के घोसी में जनसभा को संबोधित करेंगे और वहीं वहीं मऊ के बाद अखिलेश यादव गाजीपुर के जहूराबाद जाएंगे, फिर जंगीपुर और दोपहर दो बजे गाजीपुर के लंका मैदान में सपा प्रमुख लोगों से अपने पक्ष में वोट मांगने की अपील भी करेंगे।
और इसके अलावा गाजीपुर के बाद चंदौली में दोपहर को एक जनसभा को संबोधित करेंगे और उसके बाद अखिलेश यादव बीजेपी और मोदी के गढ़ बाबा की नगरी काशी में भी हुंकार भरेंगे और रोड शो कर अपना दमखम भी दिखाएँगे। इसके अलावा वाराणसी में अखिलेश यादव का रोड शो रात आठ बजे से शुरू होगा, जिसका नाम सपा ने विजय रथ यात्रा रखा है।